साथ बल्वाजी ने रिटर्न फॉर्म जो है वो इंक्म टैक्स इपार्टमेंट ने नोटिफाइग कर दिये हैं अब यह बताएए पिछले साल के मकाबले अब इन आईटिया फॉर्म में किस तरह के बदलाओं हैं जिसके लिए हमें तयार रहना है दिखे प्रिंग का ऐसा है क कि कमें बेशी आईटियार फॉर्म के नंबर वही है परन्तु कौन यह आईटियार वन या इटियार फॉल फाइल कर सकता उसकी कंडिशन्स एक्स्पाइंड हो गई है पिछले साल तक ऐसा था कि आपकी जैसे पचास लाग से कम इंकम है या जो तीन सोर्स है आउस प्रॉप कंपनी में डारेक्टर है या कोई लिस्टेड अन्लिस्टेड कंपनी के शियर से आपके पास में या कोई और किसी व्यक्ति की इंकम आप में एड हो रही है जिस पर टीडियार चाटा है तो अभी आप आईटियार वन फाइल नहीं कर सकते अग जो दूसरे चेंज आईटिय फोर में पिछले साल तक नौन रेसिडेंट भी आईटियार फोर फाइल कर सकते जो प्रजूम्टिव टेक्स पर है अभी ऐसा है बहुत सारी रस्टिक्शन वह आ गई है जैसे यह पहले चार रस्टिक्शन आईटियार फोर वाली तो भी आई गई है इसके अलावा जो आई आपसे बड़ा चेंज आया है वो आई ट्री तू और त्री मेन और आइट डू और त्री कों कर सकते उसमें चेंज नहीं है पर आई ट्याटियल देनी है आपके नाया आपको डिटेल करने करने के लिए कुछ परस्ण पूछे तो आप इंडिया में कितने ताइम तक रहे है पिछले साल, पिछले दो साल, चार साल, शात साल, दस साल में, तो वो डीटेल आपको देनी है, इसके अलावा एक और चेंज आया है प्रहेंका कि ये आपको जो ऑनलाइन रिटन फाइल करने का जो है वो एरिया बढ़ा दिया है, पिछले साल तक सीनियर सिटिजन जो आई टी आई टीर फोर यूज करने है, तो ये ब्रॉडली जो चेंजे जो आई टीर फोर में आया है, तो केवल सीनियर सिटिजन को वो भी 80 साल के उपर भी आपके सवाल है, हमारे एक्सपर्स आपको बताएंगे, क्या बरना है, कैसे सही तरीके से भरना है, ऐसा ही